हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं दिनेश दत्त और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Student tech. हमने पिछली वीडियो में बताया था कि माइक्रो प्रोपेगेशन क्या होता है, यानी टिश्यू कल्चर क्या होता है, और टिश्यू कल्चर की टेक्निक्स को मैंने बहुत ही इजी वे पर समझाने की कोशिश की है और I think आप लोगों को वो वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो सबको शेयर करिए। आज का वीडियो भी बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। मैं रिप्रोडक्शन की सीरीज़ से एक नया टॉपिक जो कि लास्ट टॉपिक जो है कहलाता है, लेकिन मैं उसकी आज समरी लेकर के आया हूं और उसका डिटेल हम नेक्स्ट वीडियोस में पढ़ेंगे। जब इसका टॉपिक लेंदी टॉपिक आएगा तब हम उसमें उसको डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है रिप्रोडक्शन से रिलेटेड ही है, जो उसी सीरीज पर चल रहा है। जो लास्ट का टॉपिक हमारा बचा था SEXUAL reproduction, यानी लैंगिक जनन। लैंगिक जनन आखिरकार है क्या है, हम मैंने इसको पहले थोड़ा सा जो है इसकी डेफिनेशन बताई थी कि जहां पर मेल और फीमेल गैमीट, मेल और फीमेल गैमीट आपस में फ्यूज हों, ठीक है, मेल और फीमेल गैमीट का फ्यूजन SEXUAL reproduction कहलाता है, यानी कि लैंगिक जनन के लिए नर और मादा जनकों की आवश्यकता होती है, गैमेट्स की भी आवश्यकता होती है। बिना गैमेट्स के SEXUAL reproduction पॉसिबल नहीं हो सकता है, ठीक है। तो <clears throat> अब मेल और फीमेल गैमेट्स बनते कहाँ हैं, हमेशा याद रखिएगा। मैं अगर हायर एनिमल्स की बात करता हूं, मैमल्स की बात करता हूं, तो जैसे ह्यूमन बींग्स की ही मैं बात कर लूं अगर, तो ह्यूमन बींग्स में हम लोग जानते हैं कि हमारी बॉडी में कितने क्रोमोसोम्स होते हैं, 46, ठीक है। अगर जो है हम लोग बात करें जोड़े में तो 23 जोड़े गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। अब इसकी जो है हम लोग, ये मेल बॉडी है, सपोज ये मेल बॉडी है, ये फीमेल बॉडी है, और दोनों ही एडल्ट कंडीशन में हैं और ये डिप्लॉयड नेचर की होती है। डिप्लॉयड को हम लोग टू एन से डिनोट करते हैं, यानी ये द्विगुणित होते हैं, इनकी सारी कोशिकाएं द्विगुणित होती हैं केवल जनरेटिव सेल्स को छोड़ करके, ठीक है। <clears throat> जो जनन कोशिकाएं होंगी वो हैप्लॉयड नेचर की होती हैं, क्लियर। तो अब इसके बाद जो डिप्लॉयड नेचर की होंगी, तो सबसे पहले जब गैमेटोजेनेसिस होती है, गैमेटोजेनेसिस के समय गैमेट्स का निर्माण होता है। ये हो गया हमारा मेल गैमीट और ये हो गया फीमेल गैमीट, ठीक है। ये मेल गैमीट, ये फीमेल गैमीट। जब रिडक्शन डिवीजन होता है, यानी कि मियोसिस होती है, अर्धसूत्री विभाजन होता है, अगर मेल में हो रहा है तो इसमें Sperm बनते हैं, शुक्राणु बनते हैं, जो कि हैप्लॉयड नेचर के होते हैं। और हम लोग जो है पिछली क्लासेस में पढ़ चुके हैं कि रिडक्शन डिवीजन के फलस्वरूप यानी मियोसिस के फलस्वरूप एक मदर सेल से चार हैप्लॉयड डॉटर सेल्स बनती हैं, ठीक है, चार हैप्लॉयड डॉटर सेल्स बनती हैं। तो ये भी हैप्लॉयड नेचर का, ये डिप्लॉयड नेचर का था तो टू एन था, ये हैप्लॉयड नेचर का है, इसका मतलब ये हो गया एन, ये अब एन कंडीशन में है, हैप्लॉयड है। इसी तरह से ये भी फीमेल में भी रिडक्शन डिवीजन होगा, मियोसिस होगी, तो ये भी ओवम का निर्माण करेगा यानी अंडाणु का निर्माण करेगा, और ये भी हैप्लॉयड नेचर का होगा यानी एन कंडीशन का होगा। क्लियर। जब दोनों गैमेट्स बन जाते हैं, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट बन गए, ठीक है, तो अब इनमें Fertilisation होगा। फ्यूजन की प्रोसेस को ही हम लोग Fertilisation कहते हैं। किसके फ्यूजन की? गैमेट्स के फ्यूजन की। जब गैमेट्स आपस में फ्यूज हो जाएंगे तब जाकर के Fertilisation कंप्लीट हो जाएगा। अब इसमें हम लोग देखते हैं जब मेल गैमेट फीमेल गैमेट आपस में फ्यूज होते हैं, ह्यूमन बींग्स में जो है याद रखिएगा, मैंने अभी थोड़ा सा और मैं और क्लियर कर देता हूं कि यहाँ पर 23 क्रोमोसोम है, हमारे पास जो है 46 थे ना, ये जो है 46 थे, अब यहाँ पर 23 आ गए, ठीक है, 23 इसके पास होंगे। जब दोनों जो है फ्यूज होंगे, ये हो गया Sperm, इसके पास 23 है और इसके पास भी 23 है, और नीचे जब जाएंगे आपस में फ्यूज हो जाएंगे तो इसका वाला केंद्रक भी इसके साथ जुड़ जाएगा, तो ये जो है 23 वाला हो गया और ये एक 23 वाला हो गया, तो कितना हो गया 23 प्लस 23 इक्वल टू 46, यानी n plus n equal to two n. अब हो गया डिप्लॉयड, यानी कि ये डिप्लॉयड नेचर, तो बना क्या जाइगोट, ये जो है जाइगोट है। और फिर इसके बाद जाइगोट जब विकसित होता है, विभाजित होता है, तो भ्रूण बनाता है। जाइगोट के डेवलपमेंट में बहुत सारी स्टेजेस आती हैं, उसको जो है हम आने वाले वीडियोस में जो है देखेंगे। लेकिन जाइगोट के डेवलपमेंट के बाद जो <clears throat> ऑर्गेनोजेनेसिस होती है, डिफरेंट टाइप के ऑर्गन्स का निर्माण होता है, तो उन ऑर्गन्स के डेवलप होने से एम्ब्रियो का निर्माण होगा। यही एम्ब्रियो विकसित होकर के एक शिशु को जन्म देता है, ठीक है, जो कि अपनी माता के गर्भाशय में यानी यूट्रस में रहता है और वहाँ के यूट्रीन मिल्क में ये बहुत अपने आप को सेफ महसूस करता है, सुरक्षित रहता है। याद रखिएगा, ह्यूमन बींग्स में जो ओवम होती है, ओवम अपने आकार में बहुत बड़ी होती है और Sperm ओवम से कई गुना अधिक छोटा होता है, ठीक है, Sperm ओवम से कई गुना अधिक छोटा होता है, ठीक है। तो ये जो है SEXUAL reproduction की एक समरी थी, जो कि आने वाले वीडियोस में, आने वाली क्लासेस में ये और भी ज़्यादा डिटेल से हम पढ़ेंगे, सारी चीज़ें जो है डिटेल से पढ़ेंगे। तो <clears throat> अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको शेयर करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि समय-समय में हर एक टॉपिक की वीडियो आपको मिलती रहे। और लॉकडाउन के चलते सारा सिलेबस आपका कंप्लीट होने की कगार पर हो और बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी हम लोग टाइम से कराना शुरू कर देंगे। और याद रखिएगा, जितने भी हम आने वाले टाइम पर क्वेश्चंस या टॉपिक बोले कि this is a important topic, तो उसको मार्क ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि वो एग्ज़ाम में आ सकता है। ये हमारा गेस है, तो ऐसा गेस जो है हमारा कभी वैसे फेल नहीं होता है, लेकिन आप लोग फिर भी अपनी तरफ से जो है पढ़ाई करते रहिए। लेकिन जो है मेरे जितने भी वीडियोज़ हैं वो आपको बहुत ज़्यादा जो है हेल्प करेंगे। तो thanks for watching my video, thank you.